गुड इवनिंग देखिए, यहाँ पर एक वर्क है Things Fall Apart actually Things Fall Apart एक नॉवेल है। A novel written by Chinua Achebe इसको चिनुआ अचेबे के द्वारा लिखा गया famous Nigerian and African writer और चिनुआ अचेबे फ़ेमस नाइजेरियन और अफ्रीकन राइटर थे। ठीक पब्लिश्ड इन 1958 इसको उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में पब्लिश किया गया। Novel has mainly three parts और इस नॉवेल में मेनली थ्री पार्ट हैं। ठीक टू विलेज टू विलेज की कहानी है इसमें। टू विलेज की कहानी पर एक तरह से फोकस किया गया स्टार्टिंग में। एक तो यूमोफिया, जो कि इग्बू कम्युनिटी के लोग यहाँ पर रहते हैं, और दूसरा विलेज है मोबाइनो विलेज। ठीक है, इसमें कौन से करेक्टर हैं? तो ओकोंको, जो कि मेन प्रोटागोनिस्ट है, यूनोका, फादर ऑफ़ ओकोंको, यूनोका जो कि ओकोंको का फादर है। नवोई, ये अकोंको का बेटा है, सन ऑफ़ ओकोंको। आइकेमे फ्यूना आइकेमे फ्यूना जो है मोबाइनो विलेज से आया हुआ लड़का होता है ये। ठीक, ओबेरिका ओबेरिका जो ओकोंकोज फ्रेंड, ओकोंको का फ्रेंड होता है। ऑगब्यूफी एज्यूडू ऑगब्यूफी एज्यूडू एन ओल्ड मैन, एक ये ओल्ड मैन है, sixteen year son of Ogbuefi Ezeudu. और ऑगब्यूफी एज्यूडू का एक 16 साल का एक लड़का है, ठीक। और अगला कैरेक्टर है यूचेंडू। यूचेंडू जो कि ओकोंको ओकोंको का एक मैटरनल अंकल है, मामा है, और इनके मामा का घर है मबांटा विलेज में। तो मबा, मबांटा विलेज का यूचेंडू मबांटा विलेज से बिलोंग करता है। मिशनरीज है रिवरेंड जेम्स इसमें, जो कि बहुत एक गुड वाइट मैन है, अच्छा ट्रीट करते हैं। और मिस्टर ब्राउन ये बैड इन नेचर, ये जो है बहुत ज़्यादा बुरा ट्रीट करता है। विलेजर्स हैं, मैसेंजर्स हैं और कुछ डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर्स हैं। इतना क्लियर है। Things Fall Apart ये जो टाइटल है taken from the famous poem of W B Yeats the second coming. ये जो है डब्ल्यू बी यीट्स की सेकंड कमिंग, डब्ल्यू बी यीट्स की poem, famous poem the second coming से लिया गया है Things Fall Apart. Things Fall Apart का मतलब चीजें बिल्कुल अलग थलग पड़ जाती हैं जब इनके गांव में, यूमोफिया गांव में अंग्रेज लोग आते हैं तो चीजें बिल्कुल अलग थलग पड़ जाती हैं। क्लियर है? इतना क्लियर? चलिए एक बार इसको रिवाइज कर लीजिए। देखिए Things Fall Apart एक नॉवेल है, इस नॉवेल को लिखा है चिनुआ अचेबे ने, जो कि फेमस नाइजीरियन और अफ्रीकन राइटर थे, और इसको Things Fall Apart को पब्लिश किया गया उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में। इस नॉवेल के थ्री पार्ट हैं, ठीक है। यहाँ दो विलेज की कहानी है, यूमोफिया विलेज जहाँ पर इग्बू इग्बू कम्युनिटी के लोग रहते हैं, और मोबाइनो विलेज, ठीक है। इसमें कैरेक्टर्स हैं ओकोंको जो कि मेन प्रोटागोनिस्ट है, यूनोका जो कि ओकोंको का फादर है, नवोई जो कि ओकोंको का बेटा है।
आइकिमेफ्यूना जो कि मोबाइनो विलेज का बेटा है, ठीक, और ओबेरिका जो कि ओकोंको का फ्रेंड है, ओगब्यूफी एज्यूडू ये जो एक ओल्ड मैन है और 16 ईयर सन है, ओगब्यूफी एज्यूडू का एक 16 ईयर सन है, ठीक, और यूचेंडू, यूचेंडू ये जो है ओकोंको मबांटा विलेज से ओकोंको का, ओकोंको का मामा है। यूचेंडू मतलब मबांटा विलेज से बिलोंग करता है और ओकोंको का मामा है, ठीक है। मिशनरीज है, रेवरेंड जेम्स स्मिथ हैं जो कि गुड वाइट मैन है, मिस्टर ब्राउन है जो कि थोड़ा सा बैड इन नेचर, नेचर में बैड है, अच्छा ट्रीट नहीं करते हैं। विलेजर्स के साथ में विलेजर्स हैं, मैसेंजर्स हैं और डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर्स हैं। और यहाँ Things Fall Apart का ये जो, अ, नॉवेल का टाइटल है इसको लिया गया है डब्ल्यू बेट्स के famous poem the second coming से लिया गया है। Okay, clear.